क्या आपने कभी मूर्खतापूर्ण फैसला किया है जिसके कारण आपको कठिनाई का सामना करना पड़ा हो? विशेषकर उस समय जब आप किसी दुखद परिस्थिति का सामना कर रहे हैं और यह जानते हैं कि यह आपकी अपनी गलती का ही परिणाम है, तब आप क्या सोचते हैं? क्या यह कि कितना अच्छा होता यदि मैं अपनी गलती को पहले ही पहचान लेता या अपने गलत फैसले को पहले ही जान जाता तो ऐसा कदम हरगिज नहीं उठाता और इस बुरी परिस्थिति में पड़ने से भी बच जाता। काश मुझमें सही और गलत फैसले को पहचानने की क्षमता होती और मैं हमेशा सही निर्णय लेता। मसीही लोग यह विश्वास करते हैं कि विभिन्न परिस्थितियों में हम परमेश्वर की इच्छा को जान सकते हैं और सही और गलत को पहचान कर अपना फैसला कर सकते हैं, सही और भले राह का चुनाव कर सकते हैं। यह हमारे जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण शिक्षा है, क्योंकि हम सभी के जीवन में वे क्षण कभी न कभी जरूर आते हैं जब हमें निर्णायक फैसले लेने पड़ते हैं और ये फैसले हमारे जीवनों को प्रभावित करते हैं। हम इन निर्णायक क्षणों से जब हमें फैसले लेने पड़ते हैं, भाग नहीं सकते। यह हमारे जीवन का एक अंग है। हमारे सामने यह प्रश्न है कि कैसे हम अपने जीवन में परमेश्वर की इच्छा को जानें, कैसे उसकी योजना को पहचानें। आपसे मेरा ये प्रश्न है, आप क्या करते हैं? आप विपरीत परिस्थितियों का सामना कैसे करते हैं? क्या आप कोई आसान रास्ता ढूंढते हैं या फिर बड़ी बुद्धिमानी के साथ उनका निपटारा करते हैं? हमें हर समय बुद्धिमानी के साथ चलना है। परमेश्वर का वचन बतलाता है, इसलिए सावधान रहो कि तुम कैसी चाल चलते हो। निर्बुद्धि मनुष्यों के सदृश नहीं, वरन बुद्धिमानों के सदृश चलो। समय का पूरा पूरा उपयोग करो, क्योंकि दिन बुरे हैं। इस कारण निर्बुद्ध ना हो, परंतु यह जान लो कि प्रभु की इच्छा क्या है। यहाँ वचन दो प्रकार के मनुष्यों का वर्णन करता है। पहला है निर्बुद्ध मनुष्य और दूसरा बुद्धिमान मनुष्य। वचन के द्वारा हम इन दोनों प्रकार के मनुष्यों के बीच के अंतर को भी पहचान सकते हैं और अपने आप को भी जांच सकते हैं कि हम किन मनुष्यों की श्रेणी में आते हैं। प्रिय मित्र, सबसे पहला गुण जो एक बुद्धिमान मनुष्य में पाया जाता है वो ये है कि वह अपने चाल की चौकसी करता है, वह सावधान रहता है। और दूसरा गुण है कि वह समय को पहचानता है और उसका पूरा पूरा उपयोग करता है। किस समय कौन सा कार्य करना है उसे अच्छी तरह पता होता है। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण गुण एक बुद्धिमान व्यक्ति का ये होता है कि वह हमेशा प्रभु की इच्छा जानने के लिए प्रयास करता रहता है, अपने जीवन में परमेश्वर को पहला स्थान देता है।
वह परमेश्वर को अपने जीवन का आधार मानता है। इसके विपरीत एक मूर्ख व्यक्ति लापरवाह होता है। वह अपने चाल की चौकसी बिल्कुल भी नहीं करता, अपनी गलतियों से कभी सीखने की कोशिश नहीं करता और ना ही अपने जीवन में सुधार लाना चाहता है। उसे अच्छे और बुरे समय की पहचान नहीं होती। वह अपने जीवन में परमेश्वर को कोई महत्व नहीं देता और उसकी इच्छा भी जानना नहीं चाहता। उसे परमेश्वर की कोई चिंता नहीं होती। यही एक मूर्ख व्यक्ति की पहचान होती है कि उसके जीवन का आधार परमेश्वर नहीं होता, इसलिए वह हमेशा गलत निर्णय लेता है और हानि उठाता है। हमें चुनाव करना है कि हम किस तरह की चाल चलते हैं, निर्बुद्धियों की तरह या बुद्धिमानों की तरह। यदि हम बुद्धिमानों की तरह चाल चलें तो अवश्य ही लाभ उठाएँगे और नहीं तो हमें हानि और कष्ट ही उठाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ प्रश्न यह उठता है कि कैसे हम बुद्धिमानों की तरह चाल चलें, कैसे हम परमेश्वर की इच्छा को जानें। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत अच्छे भी, जो हमें अपने सही निर्णय लेने में हमारी सहायता कर सकते हैं। हमारे इन प्रश्नों का उत्तर बाइबल हमें इस प्रकार देती है, जहाँ पौलुस प्रेरित हमें सलाह देता है कि किस प्रकार हम परमेश्वर की इच्छा को जान सकते हैं। वह कहता है, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ। यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। और इस संसार के सदृश न बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। यहाँ पौलुस एक निवेदन करता है कि हम अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान चढ़ाएँ। इसका अर्थ है हम अपनी आत्मा के साथ अपने शरीरों को परमेश्वर की महिमा और स्तुति के लिए समर्पित कर दें। यहाँ एक और ख़ास बात है, वो ये कि जब हम प्रभु को अपने जीवन में ग्रहण करते हैं और अपने शरीरों को परमेश्वर के ग्रहण योग्य बलिदान के रूप में सौंपते हैं, तो इससे हमारे जीवन में परिवर्तन आता है। जब बाइबल हमारे जीवन के बदलने की बात करती है तो उसका संबंध हमारे मन और हृदय के परिवर्तन से है। हमारे विचार, हमारी भावनाएँ, हमारा चाल-चलन, हमारा स्वभाव, सब कुछ बदल जाता है, सब कुछ नया हो जाता है। पहले तो हम इस नाशवान संसार और उसकी अभिलाषा के पीछे भागते थे, परंतु जब हमारा जीवन परिवर्तित हो जाता है तब हम परमेश्वर और उसकी धार्मिकता की खोज में लग जाते हैं और यह जानने की कोशिश करने लगते हैं कि परमेश्वर की इच्छा क्या है।
वह किन वस्तुओं से और किन बातों से प्रसन्न होता है, उसे क्या पसंद है और किन चीज़ों से वह क्रोधित होता है। मेरे प्रिय मित्र, यह एक अद्भुत परिवर्तन है। यह हमारे स्वयं के प्रयास और कार्यों से नहीं हो सकता। यह परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा होता है। यह पवित्र आत्मा के द्वारा होता है जो हमें सहायक के रूप में दिया गया है। यह पवित्र आत्मा का कार्य है। जैसे जैसे हम पवित्र आत्मा के साथ पवित्रता के मार्ग में बढ़ते हैं, वैसे वैसे हमारी आत्मिक उन्नति होती है और हम परमेश्वर की इच्छा को स्पष्टता से जानने लगते हैं। हमारा संबंध परमेश्वर के साथ और घनिष्ठ होता जाता है। तब हम सही निर्णय और सही मार्ग का चुनाव बड़ी आसानी से पवित्र आत्मा की सहायता से कर सकते हैं और गलत निर्णय लेने से बच सकते हैं। यही है बुद्धि का मार्ग, क्योंकि बुद्धि यहोवा ही प्रदान करता है।